The journey with a thousand miles begins with one step. बहुत ही पॉजिटिव कोट और बहुत ही इंस्पायरिंग कोट। चलिए सबसे पहले इस कोट को समझ लेते हैं। जो हमारी जर्नी होती है वो हमें दिखती है काफ़ी लंबी है, बहुत बड़ी जर्नी है, बहुत मुश्किल रास्ता है, थाउजेंड माइल्स का रास्ता है। बट एक चीज़ याद रखिएगा, वो रास्ते पे जब तक आप पहला स्टेप नहीं उठाते तब तक आप अपने डेस्टिनेशन तक नहीं पहुंचेंगे। सो, आपकी जर्नी पहले स्टेप से शुरू होती है। तो चलिए पहला स्टेप उठाइए और अपने जर्नी को कंप्लीट करके डेस्टिनेशन तक पहुंचिए। सो, सो इसी पॉजिटिव कोट के साथ आज का लेक्चर शुरू करते हैं, जो कि ज्योग्राफी सीरीज का सेकेंड लेक्चर है। सो, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमने फर्स्ट लेक्चर में क्या-क्या पढ़ा था। In first lecture of our geography series we have studied the, uh, हमने कुछ तीन टॉपिक्स यहाँ पे पढ़े थे। पहला टॉपिक था कि अर्थ के interior को पढ़ना क्यों जरूरी है, why it is, why is it essential to study the earth's interior. Second, what are the direct sources of information, uh, available है ना to study the interior. Third हमने पढ़ा था indirect sources of information about interior. आज के हम लेक्चर में जो चीज़ें पढ़ने वाली है वो बहुत इंटरेस्टिंग और भी रहने वाली है। हमें आज पता चलने वाला कि earthquake कैसे होते हैं। सो earthquake क्या होता है ये तो हम देखेंगे, उसके साथ साथ Seismic waves जो earthquake जिनके कारण होता है वो earthquake की ये जो वेव्स है, Seismic waves या earthquake waves जिन्हें कहा जाता है, वो प्रोड्यूस कैसी होती है। थर्ड है कि टाइप्स कौन कौन से Seismic waves के, जिसमें body waves और surface waves आती है। उसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि Seismic waves कैसे आपको हेल्प करती है अर्थ के interior को जानने में। जैसे मैंने आपको ऑलरेडी पिछले लेक्चर में बताया था कि अर्थ के interior में है क्या, ये तो हम नहीं जान सकते क्योंकि हम बहुत अंदर तक नहीं जान स-, जा सकते, बट कुछ इनडायरेक्ट सोर्सेस है जो हमें बताने की कोशिश करते हैं जिससे हम ये जान सकते हैं कि अंदर क्या होगा। उसमें से ही एक Seismic waves है। सो यहाँ वर्ड्स नहीं लग रहे होंगे Seismic waves तो body waves, surface waves, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, इस लेक्चर के एंड तक आपको ये सब वर्ड्स फैमिलियर हो जाएंगे। सो चलिए आज का lecture, lecture number two from geography series को शुरू करते हैं और शुरुआत हम करेंगे earthquake से। Earthquake इस तरह से होता है, आपने देखा होगा और अक्सर आपको ये चीज़ सताती है कि earthquake होता कैसे है। Earthquake में आप यहाँ पे देख रहे हैं कि क्या हो गया है, पूरा डिस्ट्रक्शन ही डिस्ट्रक्शन है। Earthquake का मीनिंग क्या होता है? Earthquake का सिंपल मीनिंग ये है कि shaking of the earth, earth का शेकिंग हो रहा है, इसका मतलब earthquake हो रहा है। कोई भी चीज़ शेक कब होती है? जस्ट, uh, मैं आपको ये बोलूँगा कि आपके मोबाइल फ़ोन का एग्जांपल लीजिए। जब आपका मोबाइल फ़ोन वाइब्रेट होता है तब वो शेक होता है। उसी तरह अर्थ में कुछ वेव्स प्रोड्यूस होते हैं जिसके कारण वो वाइब्रेट होते हैं। वाइब्रेट होने के कारण अर्थ का शेकिंग होता है, शेकिंग होने के कारण इस तरह से डिस्ट्रक्शन होता है जिसे हम earthquake कहते हैं। अब ये जो वेव्स है, ये वेव्स को क्या कहा जाता है? तो इन वेव्स को Seismic waves कहा जाता है, जिसके कारण अर्थ में वाइब्रेशन हो रहे हैं, जिसके कारण अर्थ शेक हो रही है। सो मैं सबसे पहले आपको ये बता दूं कि Seismic waves में सीस्मिक वर्ड का मीनिंग क्या है, ये सबसे पहले जान लेते हैं। सीस्मिक वर्ड का मीनिंग होता है वाइब्रेशन, यानी हम ये कहेंगे कि रिलेटिंग टू हम कहेंगे वाइब्रेशंस या फिर हम कहेंगे अर्थक्वेक्स, इसको कहा जाता है सीस्मिक। अब ये रिलेटिंग टू वाइब्रेशंस है, यानी ऐसी वेव्स जो रिलेटिंग टू वाइब्रेशंस है, रिलेटेड टू वाइब्रेशन है, उनको Seismic waves कहा जाता है। ये काफ़ी एक सिंपल लैंग्वेज में हम इसे ये कहते हैं। चलिए Seismic waves के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन और ले लेते हैं। Seismic waves जो होती है वो ऐसी वेव्स है जिसमें कुछ एनर्जी होती है, यानी हम कह सकते हैं seismic, seismic waves are waves of energy जो ट्रैवल कर रही है अर्थ के लेयर में, है ना। तो अर्थ के लेयर में ये ट्रैवल कर रही है, सो ये जो ट्रैवल कर रही है इसे कहा जाएगा Seismic wave, जिसमें कुछ एनर्जी और इस कारण हो रहे हैं वाइब्रेशन, और वाइब्रेशंस के कारण हो रहा है अर्थक्वेक्स। इसी के कारण वोल्केनो जो है वो भी इरप्ट हो रहे हैं, तो मैग्मा की मूवमेंट हो रही है। हम आगे क्या लेक्चर्स में वोल्केनोज, मैग्मा मूवमेंट, एवरीथिंग हम स्टडी करना है, तो आपको बिल्कुल यहाँ पे कुछ टेंशन नहीं लेने हैं। लैंडस्लाइड्स हो रहे हैं बड़े-बड़े, वो भी इसी कारण होते हैं, और लार्ज ह्यूमन मेड एक्सप्लोजन्स से भी ये वाइब्रेशन क्रिएट होते हैं। फॉर एग्जांपल ह्यूमन बीइंग ने कहीं पे बहुत बड़ा एक्सप्लोजन कर लिया, कहीं बहुत बड़ा बॉम्ब डाल दिया, उस कारण वाइब्रेशंस होंगे अर्थ में, और उस कारण भी अर्थक्वेक्स आ सकते हैं। सो वाइब्रेशन से ये वेव वाइब्रेशनल waves है, वाइब्रेशन से बनी हुई है और इसी कारण अर्थ का शेक होता है। हम ये कहेंगे कि रिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन जो हो रहा है Seismic waves में, देखिए इस तरह से दिखती है ये वेव्स, है ना, इस तरह से ये वेव्स होती है। तो ये जो वेव्स होती है इसमें मैं सबसे पहले आपको ये बता दूं कि इनमें रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन होता है, रिफ्लेक्शन होता है। रिफ्रैक्शन जो होगा, जैसे मैंने आपको बताया कि अर्थ में जब ये वेव्स ट्रैवल कर रही है तो कभी-कभी ये किसी मीडियम से अपना पाथ बदल देती है। पाथ बदलती है इसका मतलब कोई तो भी एक ऑब्जेक्ट बीच में रहा है। इससे हमें पता चलता है कि अगर पाथ बदला है तो interior में कौन सा ऑब्जेक्ट होगा। अर्थ के interior की इस तरह से स्टडी की जाती है। वहीं पे कुछ ऑब्जेक्ट से ये पास नहीं होती है तो वहाँ से ये रिफ्लेक्ट बैक हो जाती है। तो रिफ्लेक्शन अगर हो रहा है या फिर रिफ्रैक्शन हो रहा है, सो इससे हम पता कर सकते हैं कि अर्थ का स्ट्रक्चर interior में किस तरह से होगा। उसके अलावा मैं आपको ये बता दूं कि Seismic waves और earthquake waves ये इंटरचेंजेबली यूज होते हैं। कहीं कहीं पे आपको Seismic waves के जगह earthquake waves ये भी वर्ड देखने मिलेगा, सो बिल्कुल मत घबराइए, one and the same thing. तो these terms are often used interchangeably, बस इतना ही मुझे कहना था। सो ये Seismic waves के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन थी। अब आगे बढ़ते हैं और ये देखते हैं कि ये वेव्स प्रोड्यूस कैसे होती हैं। सो, जो हमारा ये सवाल था कि earthquake wave जो है वो प्रोड्यूस कैसे होती है, इसको हम ये भी कह सकते हैं कि अर्थ शेक कैसे होती है। आपके लिए ये दोनों सवाल का आंसर एक ही तरह से होगा, क्योंकि अर्थ शेक होगी जब earthquake waves produced होगी, ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, और उसी से earthquake होगा। सो अब आपको पता चलेगा कि earthquake होता कैसे है। तो सबसे पहले मैं आपको प्रोसेस बता दूं। प्रोसेस में हम एक एक चीज़ को जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि कुछ एनर्जी रिलीज होती है फॉल्ट में। अब आप सोच रहे होंगे फॉल्ट होते क्या है, तो फॉल्ट जो होते हैं ये इस तरह से दिखते हैं। अब यहाँ जो आपको फॉल्ट्स दिख रहे हैं, इस फॉल्ट्स में हम कहेंगे कि जो एनर्जी रिलीज हो रही है यहाँ से। अब यहाँ से जो एनर्जी रिलीज होती है, fault means sharp break in crustal rocks, है ना। क्रस्टल रॉक्स जो होता है इसमें एक शार्प ब्रेक देखने मिलता है जिसको हम कहते हैं फॉल्ट। अब फॉल्टिंग जो है ये अर्थ में देखने मिलती है और रॉक्स जो होते हैं इन फॉल्ट्स में वो अपोजिट डायरेक्शन में मूव करते हैं। इस तरह से यहाँ पे इस तरह से ये मूव करेंगे अपोजिट डायरेक्शन में। अब अपोजिट डायरेक्शन में मूव तो वो करना चाहते हैं, बट होता क्या है, अब मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ। फॉर एग्जांपल यहाँ पे कुछ रॉक्स है, यहाँ पे कुछ फॉल्ट है और यहाँ पे कुछ रॉक्स है इस तरह से। तो रॉक्स क्या करेंगे कि जब कोई एनर्जी आएगी, एनर्जी आएगी तो ये इधर इधर इस तरह से भागने लगेंगे अपोजिट डायरेक्शन में। अपोजिट डायरेक्शन में यहाँ के रॉक्स तो जाना चाह रहे हैं, बट ऊपर जो रॉक्स जमे हुए हैं, यानी हम कहेंगे ओवरलाइंग रॉक्स जो है, रॉक स्ट्रेटा जो है, ओवरलाइंग रॉक स्ट्रेटा, वो इनको प्रेस कर रहे हैं नीचे। इनके वेट के कारण ये प्रेस हो रहे हैं और प्रेस होने के कारण ये मूव नहीं हो पा रहे हैं, फ्रिक्शन है, मूव नहीं हो पा रहे। बट जैसे आप किसी चीज़ को बहुत देर तक दबा के रखोगे, इस पे प्रेशर बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बट एक पॉइंट ऑफ टाइम ऐसा आएगा जब ये अलग हो जाएंगे। तो ओवरलाइंग रॉक स्ट्रेटा जो है प्रेस देम, फ्रिक्शन लॉक हो जाता है, ये मूव नहीं हो पा रहे हैं, but the pressure on the rock layers builds up over the time period, over a period. तो ये धीरे धीरे प्रेशर और भी ज़्यादा बढ़ने लगेगा और ये जो फ्रिक्शनल फोर्स था इसको ओवरकम कर जाते हैं और ये मूव करने लगते हैं। मूव करने के कारण, फ्रिक्शन के कारण कुछ एनर्जी रिलीज होने लगती है। आप देख रहे हैं कि कुछ रॉक्स मूव कर रहे हैं, मूव होने के कारण क्या होगा कि एनर्जी मूव करेगी। जैसे आपके मोबाइल में कुछ चीज़ें मूव करने के कारण वाइब्रेशन हो रहा है, इसलिए मोबाइल शेक हो रहा है। उसी तरह यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स बनेगा जिसके कारण एकदम से वो मूव करने के कारण जनरेट हो जाएंगे शॉक वेव, जिसको हम Seismic waves कहते हैं। और वो Seismic waves जो होते हैं वो हर डायरेक्शन में ट्रैवल करने लगेंगे, हर डायरेक्शन में। यहाँ देखिए मूवमेंट हुआ, मूवमेंट होने के कारण हर डायरेक्शन में ये ट्रैवल करने लगे Seismic waves. और Seismic waves हर डायरेक्शन में जब ट्रैवल करने लगे तो फिर अर्थ जो है वो वाइब्रेट होने लगी, अर्थ जो है वो शेक होने लगी और आ गया है Earthquake, ये समझ जाइएगा। अब सबसे पहले मैं आपको ये कहूँगा, ये एक फैक्चुअल चीज़ है, इस तरह से ये अर्थ शेक होती है जैसे कि हमें पता चला। अब सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि एक पॉइंट होता है जहां से ये एनर्जी रिलीज होती है, है ना। मैंने कहा कि कहीं से तो भी एनर्जी रिलीज हो रही है, ऐसे पॉइंट को हाइपोसेंटर कहा जाता है या फिर फोकस कहा जाता है। फोकस यानी यहाँ से एनर्जी रिलीज हुई थी और जहाँ पे जो रॉक्स थे ये मूवमेंट करने लगे एनर्जी के कारण, बट ऊपर के जो रॉक्स थे उन्होंने उन्हें दबा के रखा था, बट एक पॉइंट के बाद वो एकदम से सडनली वो मूवमेंट करने लगे और इस कारण आए एनर्जी, इस कारण आए वाइब्रेशन। देखिए इनके फ्रिक्शन के कारण एनर्जी, आपको पता है फ्रिक्शन जब होता है तो एनर्जी रिलीज होती है, और यही जब एनर्जी रिलीज हो गई है तो फिर यहाँ पे ये वेव्स क्रिएट हो चुकी है और जहाँ पे एनर्जी रिलीज जहाँ से हुई है उसे कहा जाता है फोकस या फिर हम उसे कहते हैं हाइपोसेंटर। तो याद रखिएगा जहाँ पे एनर्जी रिलीज हुई that is focus और हाइपोसेंटर ऑफ एन Earthquake, और जहाँ पे पॉइंट सरफेस पे आया है उसे कहेंगे एपिसेंटर। अब अंदर अर्थ के ये चीज़ें हुई, और जिस पॉइंट अर्थ के सरफेस पे वो पॉइंट दिखने लगा, इस पॉइंट को कहा जाता है एपिसेंटर। तो सरफेस पे जो दिखेगा इसी के कारण इफेक्ट उसके एपिसेंटर कहेंगे, और जहां से ये प्रोड्यूस हुई थी उसे फोकस कहेंगे। अब इन चीज़ों को मेजर करने के लिए कि किस तरह से थी, कितनी ज़्यादा थी ये वेव्स, है ना, तो ये देखा जाता है कि वो रिच कितने टाइम में यहाँ से यहाँ तक आई, इससे पता चलता है कि कितनी डेंजरस थी। इसको जो काउंट किया जाता है, इसको जो मेजर किया जाता है, उस इंस्ट्रूमेंट को सीस्मोग्राफ कहा जाता है। तो सीस्मोग्राफ इज एन इंस्ट्रूमेंट, है ना, that records the waves reaching the surface. तो सीस्मोग्राफ से ही earthquake को भी मेजर किया जाता है। ये हमें पता चलता है कि earthquake प्रोड्यूस कैसे होती है, वेव्स प्रोड्यूस कैसे होते हैं, या फिर अर्थ शेक क्यों होती है। सो, उसके बाद का हमारा जो सवाल है वो ये है कि Seismic waves जो होती है वो कितने टाइप की होती है, या फिर earthquake waves कितने टाइप की होती है। तो सबसे पहले मैं आपको बोलूँगा कि बेसिकली दो टाइप की Seismic waves या earthquake waves होती है। एक होती है बॉडी वेव और दूसरी होती है surface waves. तो चलिए इन दोनों वेव्स के इनके टाइप्स को पढ़ने की कोशिश करते हैं। सो जो बॉडी वेव होती है ये कैसे रिलीज होती है, कहाँ रिलीज होती है, इसके अकॉर्डिंग उसे बॉडी वेव कहा जाता है। इसके वर्ड में जाइएगा बॉडी, बॉडी यानी शायद अंदर, यानी सरफेस पे नहीं तो अंदर यहाँ पे कहीं बन रही होगी, इसलिए इसको बॉडी वेव कहा जाता है। और कोई सरफेस पे आ रही होगी इसलिए इसको सरफेस वेव कहा जाता है, है ना। तो बॉडी नाम से पता चलता है, तो बॉडी वेव जो है are generated due to release of energy कहाँ पे, एट द फोकस. और फोकस में आने के बाद वो हर डायरेक्शन में ट्रैवल करती है interior of the earth में। जैसे कि मैं आपको ये बता चुका हूँ कि यहाँ पे ये फोकस है, here it is focus, और यहाँ पे एनर्जी जो रिलीज हुई है ये वेव्स हर डायरेक्शन में फिर यहाँ से वो ट्रैवल कर रही है। सो, ऐसी जो वेव्स होती है इनको बॉडी वेव्स कहा जाता है। तो body waves are generated due to the release of energy at focus and moves in all direction travelling through their interior of the earth, hence the name body waves. It is, it is as simple as that, है ना। हम ये देख सकते हैं। अगला, ये जो body waves होती है इसको भी दो तरह की वेव्स में कैटेगराइज किया गया है। First one is P wave and second one is S wave. P इसीलिए कहा गया है क्योंकि ये प्राइमरी वेव भी होती है, एस वेव यानी सेकेंडरी वेव होती है। प्राइमरी यानी पहले दिखती होगी, सेकेंडरी यानी बाद में दिखेगी। सो, चलिए ये और भी हम डिटेल में पढ़ने वाले P waves S waves क्या होती है, तो सबसे पहले इनकी बेसिक इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। ये जो P waves होती है ये longitudinal in नेचर होती है। इस तरह से ये जो आपको इस तरह से जो वेव्स होती है ना, जो ज़्यादातर हम sound waves देखते हैं, इस तरह से sound waves ट्रैवल करती है, है ना, वाइब्रेशन के साथ। तो ये longitudinal होती है जो P waves होती है वो, और S वेव जो होती है वो ट्रांसवर्स होती है, जो इस तरह से हम देख सकते हैं कि जिसके जिस तरह से हम कह सकते हैं कि ripples on the surface of water, है ना। तो सरफेस ऑफ वाटर में इस तरह से वेव्स जाती है, तो ये हम कहेंगे S-waves इस तरह से ट्रैवल करती है और P waves इस तरह से ट्रैवल करती है। तो ये प्रोपोगेशन देखिए इनका किस तरह से, और इनके अकॉर्डिंग इनको P वेव और S वेव कहा गया है। और डिटेल में अभी P वेव और S वेव को पढ़ लेते हैं। चलिए अब ये बॉडी वेव्स जो हमने देखी इसमें P waves को स्टडी कर लेते हैं और उसके बारे में कुछ काफ़ी सारी जितनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है पूरी ले लेते हैं।
P waves जो होती है इनको primary waves कहा जाता है, जैसे कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। प्राइमरी इसे क्यों कहा जाता है? Primary waves are often called so because they are the fastest among the seismic waves. जितनी भी Seismic waves है उसमें सबसे फास्ट primary waves होती है। अच्छे से याद रखेगा, स्टार मार्क करके याद रखेगा। इनको सिस्मोग्राफ पे सबसे पहले देखा जाता है। सिस्मोग्राफ पे जो इंस्ट्रूमेंट है जिसमें मेजर करते हैं earthquake को, उसमें सबसे पहली बार जो देखी जाती है वो primary waves होती है। Primary waves earthquake की वार्निंग का भी काम कर सकती है। इसका मतलब ये है क्योंकि वो पहली बार और सिस्मोग्राफ पे सबसे पहले देखी जाती है। P waves को longitudinal waves भी कहा जाता है, इन्हें कॉम्प्रेशनल waves भी कहा जाता है, इन्हें प्रेशर waves भी कहा जाता है। ऐसा देखते हैं इसे डायरेक्ट longitudinal waves क्यों कहा जाता है। Longitudinal waves जो है वो इस तरह से होती है, ये सबसे पहले मैं आपको बता चुका हूँ। अब यहाँ पे देखिए कि वाइब्रेशन जो है वो इधर भी हो रहे हैं और इधर भी हो रहे हैं, जबकि डायरेक्शन ऑफ एनर्जी ट्रांसफर इधर तरफ है। तो दोनों तरफ हो, होते हैं वो होते हैं longitudinal waves में, इसीलिए इन्हें longitudinal waves कहा जाता है। अब देखिए सबसे पहले यहाँ जैसे लिखा है, displacement of medium is in the same direction और the opposite direction to the direction of propagation of wave, है ना। यानी ये किसी भी तरफ डिस्प्लेसमेंट हो सकता है, जैसे मैं यहाँ बता चुका हूँ, इधर भी और इधर भी, और ऐसे वेव्स को longitudinal waves कहा जाता है, इसीलिए P waves को longitudinal waves भी कहा जाता है। सेकेंड, अब हमारा ये प्रॉब्लम है, हम हमारा ये सबसे मेन इशू है कि इन्हें कॉम्प्रेशनल waves क्यों कहा जाता है। कॉम्प्रेशनल waves इसीलिए कहा जाता है क्योंकि ये कॉम्प्रेशन प्रोड्यूस करते हैं या फिर रेयरफैक्शन प्रोड्यूस करते हैं। कॉम्प्रेशन को अगर हम कहेंगे तो स्क्वीज होना, किसी चीज को स्क्वीज करना इज कॉम्प्रेशन, और किसी चीज को स्ट्रेच करना इज रेयरफैक्शन। अब रेयरफैक्शन होता है या फिर कॉम्प्रेशन होता है, रेयरफैक्शन होने से डेंसिटी कम होती है। तो जब ये किसी भी हम कहेंगे मीडियम से जाते हैं तो मीडियम से जाते वक्त एक तो वो कॉम्प्रेशन क्रिएट कर जाते हैं, ओके, या फिर हम कहेंगे कि ये रेयरफैक्शन क्रिएट कर जाते हैं, स्ट्रेच कर जाते हैं, तो इसीलिए इन्हें कॉम्प्रेशनल waves भी कहा जाता है। और अगला हम कहेंगे प्रेशर waves. इनको प्रेशर waves इसीलिए कहा जाता है क्योंकि ये प्रेशर जो होता है मीडियम में, जिस मीडियम से ये गुजर रहे हैं, फॉर एग्जांपल इस मीडियम से ये गुजर रहे हैं, तो इसका वो प्रेशर इंक्रीज भी कर सकते हैं, दे प्रोड्यूस इन, हम कहेंगे इंक्रीजेस, या फिर हम कहेंगे डिक्रीज भी कर सकते हैं प्रेशर इस मीडियम में। सो प्रेशर कम ज़्यादा इस मीडियम में हो सकता है, इसीलिए इनको primary waves को प्रेशर waves भी कहा जाता है। तो they they are also called as longitudinal waves, they are also called as compressional waves, they are also called as pressure waves. तो ये है P waves create density differences in the material. Material इसमें डेंसिटी डिफरेंस आने के कारण स्ट्रेचिंग होती है जिसे रेयरफैक्शन कहते हैं, या फिर स्क्वीजिंग होती है जिसे कॉम्प्रेशन कहते हैं, जैसे कि हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। सो आइए P waves के बारे में और भी कुछ इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर ले। P waves जो होती है वो याद रखेगा कि सबसे कम डिस्ट्रक्टिव waves होती है, सबसे कम earthquake waves में जो डिस्ट्रक्शन करती है, surface waves से भी कम, body waves में भी S waves से भी कम, वो होती है P wave. P wave जो होती है ये सबसे कम डिस्ट्रक्शन करके जाएंगी। यहाँ पे जो ट्रेम्बलिंग देखने मिलती है अर्थ की वो अप डाउन डायरेक्शन में देखने मिलती है, यानी वर्टिकल डायरेक्शन में ये ट्रेम्बलिंग करती है, जिसके कारण हम कह सकते हैं कि डिस्ट्रक्शन कम होता है।
अब ट्रैवल अगर ये कौन-कौन से मीडियम से करते हैं तो सबसे पहले बता दूं कि P waves travel in all medium, जितने भी मीडियम है जैसे कि सॉलिड, लिक्विड, गैसेस, तीन ही, तीनों मीडियम से ये ट्रैवल कर सकती है। ये ऐसी वेव्स होती है P waves. P waves के लिए एक फॉर्मूला, अ, किसी भी वेव के लिए एक फॉर्मूला याद रखेगा, जितनी ज़्यादा डेंसिटी मटेरियल की होगी उतनी ज़्यादा वेलोसिटी उस वेव की होगी। इसीलिए हम ये कहेंगे कि सॉलिड में अगर वो ट्रैवल कर रही है तो उसकी वेलोसिटी या स्पीड ज़्यादा होगी लिक्विड के कंपैरिजन में, क्योंकि लिक्विड की डेंसिटी कम होती है as compare to solid. Gaseous, gaseous जो होती है उसकी और कम होती है, इसलिए गैसेस में और भी कम वेलोसिटी से वो ट्रैवल करेगी। सो हम ये कह सकते हैं कि जितना डेंसर मटेरियल उतनी कम वेलोसिटी पी वेव की। These waves take form of sound waves when they enter atmosphere. तो एटमॉस्फेयर में ये साउंड वेव की तरह देखने मिलती है अगर वो एटमॉस्फेयर में आती है तो। Earthquake जब आता है तो पी वेव की वेलोसिटी 5 से 8 किलोमीटर पर सेकेंड की होती है, इतने फास्ट वो ट्रैवल करती हैं, हम ये देख सकते हैं। बट यहाँ पे मैंने आपको ये कहा कि डेंसिटी पे डिपेंड करती है उनकी स्पीड, तो कभी-कभी इसका कुछ एक्सेप्शन होता है, जैसे कि एक्सेप्शन में सबसे मेन है मर्क्यूरी। मर्क्यूरी ये आयरन से डेंसर है, जबकि ये आयरन में स्पीड जो होगी साउंड की वो ज़्यादा होगी मर्क्यूरी से। तो कभी-कभी ये एक एक्सेप्शन, हमें कुछ एक्सेप्शंस देखने मिलते हैं जस्ट लाइक मर्क्यूरी। तो ये कुछ इंफॉर्मेशन हमें P waves के बारे में यहाँ पे पता चलती है। सो, जैसे कि अब मैंने आपको ये बताया था कि P waves जो होती है ये फास्टेस्ट होती है बाकी वेव्स से, तो S वेव से भी ये फास्ट है। तो P वेव जो है ये S वेव से फास्ट कैसे क्या ट्रैवल कर रही है, ये आपके माइंड में क्वेश्चन आया होगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। सो, हमारा क्वेश्चन है why do P waves travel faster than S wave. सबसे पहले मैं आपको ये बोलूंगा कि P waves जो होती है वो 1.7 टाइम्स फास्टर ट्रैवल करती है then S waves. P waves क्यों ऐसा कर सकती है? क्योंकि P waves are compression waves, जो फोर्स अप्लाई करती है प्रोपोगेशन के डायरेक्शन में। आप यहाँ पे देख रहे हैं कि प्रोपोगेशन का ये जो डायरेक्शन है इसी डायरेक्शंस में, यानी हम कहेंगे कि ये परपेंडिकुलरली इसके जैसे नहीं चल रही है, है ना। जब आप इस तरह से परपेंडिकुलर चलोगे तो आपको ट्रैवल करने को टाइम लगेगा, ये डायरेक्टली जा पा रही है। तो हम यहाँ ये कह सकते हैं कि कॉम्प्रेशनल waves होने के कारण ये अप्लाई करती है propagation, hence transmit their energy quite easily through the medium, thus they travel quickly, है ना। तो इजीली ट्रांसमिट करती है energy. On the other hand अगर एस वेव की बात करें तो वो शियर वेव्स या ट्रांसवर्स waves है। ट्रांसवर्स waves होने के कारण परपेंडिकुलर डायरेक्शन में वो हम कहेंगे कि मोशन उसका होता है, इसीलिए धीरे धीरे ट्रैवल करती है। आप यहीं पे देख लीजिए, आपको समझ जाएगा। इस तरह से देखिए परपेंडिकुलर परपेंडिकुलर चल रही है, एकदम से उसी डायरेक्शंस में जा पा रही है, तो ये परपेंडिकुलर है, इसीलिए इसको टाइम लगता है और ये जो है ये जल्दी पहुंचती है। तो एक longitudinal है और एक ट्रांसवर्स है, इसीलिए उनकी स्पीड यहाँ पे वैरी करती है और longitudinal waves फास्ट यानी P waves फास्ट देखने मिलती है। सो, अब हमने जैसे कि देखा कि जो P वेव है वो S वेव से ज़्यादा फास्ट ट्रैवल करती है, यानी P वेव पहले कहीं पे भी पहुंचती होगी।
है ना। तो फर्स्ट टू रीच जो होगी वो तो पी वेव है, ये तो आपको पता ही है। सो ये P waves हमारा एक फ़ायदा भी करा सकती है, वो ये है कि P waves as an earthquake warning, क्योंकि P वेव्स जैसे ही हमें डिटेक्ट हो गई तो समझ जाइए एक वार्निंग मिल चुकी है कि earthquake आने वाला है। इसमें भी बता दूं कि advance earthquake warning is possible by detecting the non destructive primary waves. मैंने बताया आपको कि ये ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव नहीं है और इससे हमें पता चल गया, वार्निंग मिल गई कि earthquake आने वाला है, क्योंकि पी वेव आ गई, अब धीरे से S वेव आने वाली है। सो ये हम इससे कर कह सकते हैं कि डिस्ट्रक्टिव सेकेंडरी या surface waves आने वाली है और उससे हम थोड़ा सा खुद को अवेयर करा सकते हैं। Depending on the depth of the focus, focus आपको पता है कि अंदर होता है बॉडी में, ये फोकस कितने डेप्थ पे है उससे फिर पता चलेगा कि कितने जल्दी अब ऊपर बाकी वेव्स पहुंचने वाली है। अगर वो फोकस थोड़ा सा दूर है तो हम खुद को बचा सकते हैं। सो मैं यहाँ पे आपको ये कहना चाहूँगा कि जो द डिले है between the arrival of P and other destructive waves could be up to about 60 to 90 seconds होता है, है ना। डेप्थ कितना है फोकस का वो देख के 60 टू 90 सेकेंड्स में डिस्ट्रक्टिव waves P waves के बाद आ जाएगी, तो हमें ये वार्निंग दे सकती है कि earthquake आने वाला है। हालांकि टाइम बहुत कम है हमें रिएक्ट करने के लिए, बट एटलीस्ट वार्निंग तो हमें मिल ही सकती है। सो, अब हमने P waves के बारे में काफ़ी सारे इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर लिए। अब हम देखते हैं S waves क्या होती है। तो S waves की अगर मैं बात करूं तो सेकेंडरी उन्हें कहा गया है, इसीलिए उन्हें शॉर्ट फॉर्म में S waves कहा जाता है। जैसे कि ये सेकेंडरी इसीलिए है कि ये जो waves है they are second to हम कहेंगे रिकॉर्डेड ऑन अ सिस्मोग्राफ, है ना। और S waves इनको ट्रांसवर्स waves भी कहा जाता है, शियर waves भी कहा जाता है, डिस्टॉर्शनल waves भी कहा जाता है। इस तरह से ट्रैवल करती है, इसलिए थोड़ा टाइम लगता है। अच्छी बात है टाइम लगता है क्योंकि डिस्ट्रक्शन बहुत करके जाती है। हम ये कहेंगे कि ये लाइट waves की तरह या वाटर ripples की तरह हम देख सकते हैं इनको एक तरह से। ट्रांसवर्सल waves और shear waves means that direction of vibration of the particles in the medium is perpendicular, यहाँ पे देखिए perpendicular to the direction of propagation of waves, है ना। प्रोपोगेट जो रही है उससे परपेंडिकुलर इसमें ये ट्रैवल कर रही है, इसीलिए ये ट्रफ्स और क्रेस्ट जो होते हैं मटेरियल में वो लाती है, जहां जहां से वो पास होती है उसको ये बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्ट करते हुए जाती है, है ना। तो हम ये कहेंगे they distort the medium. S waves arrived at the surface after P waves, ये आपको पता ही है, secondary waves है, P waves के बाद ही आने वाली है सरफेस पे, तो पहले P waves आ चुकी है, यानी अब हो सकता है कि S waves इनके पीछे पीछे कुछ टाइम में पहुंच जाए। तो these waves are of high frequency और हम ये कहेंगे कि possess slightly higher destructive power compare to P waves, है ना। तो इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो हाई है, जिसके कारण हम ये देख सकते हैं कि ये डिस्ट्रक्शन भी ज़्यादा कर सकती है P wave से।
ट्रेम्बलिंग जो होती है सरफेस की वो साइड टू साइड होती है, हॉरिजॉन्टल होती है। जैसे हमने वहाँ ट्रेम्बलिंग देखी थी P-waves में, वो ट्रेम्बलिंग हमने कहा था कि वो, अ, एक तरह से परपेंडिकुलर होती है, तो यहाँ ट्रेम्बलिंग जो है ये स्लाइड टू साइड होती है, हॉरिजॉन्टल होती है, इस कारण डिस्ट्रक्शन भी ज़्यादा हो सकते हैं। तो S-waves जो है वो फ्लूइड से पास नहीं होती। आपने ये डिफरेंस देखोगे P-waves और S-waves में। P-waves जो थी वो सभी ऑल मीडियम से पास हो सकती थी, जबकि अगर हम बात करें ये P-waves, अगर हम S-waves की बात करें तो वो सिर्फ और सिर्फ S wave, सॉलिड से ही पास हो सकती है, सॉलिड मीडियम से ही पास हो सकती है। As fluids do not support shear stresses, ऐसे shear stresses को जो हम कहेंगे फ्लूइड्स है वो सपोर्ट नहीं करते हैं। सो ये जो है they travel at varying velocity, हम कहेंगे स्ट्रेंथ पे डिपेंड है, सॉलिड पार्ट के भी स्ट्रेंथ पे डिपेंड है कि कितना है वेलोसिटी ज़्यादा, जहाँ पे, अ, हम कहेंगे डेंसिटी ज़्यादा, वो हमने जो देखा था वैसे ही इनका भी है। बट सिर्फ डिफरेंस ये है कि P-waves ट्रैवल कर रही थी सभी मीडियम से और S-waves ट्रैवल कर रही है सिर्फ और सिर्फ सॉलिड मीडियम से। अब जैसे कि हमने देखा था कि जो seismic waves या earthquake होती है वो दो टाइप की होती है। Body waves हम पढ़ चुके हैं जिसमें हमने P-waves और S-waves को स्टडी कर लिया। अब हम देखते हैं surface waves. Surface waves होती क्या है ये सबसे पहले जानने की कोशिश करते हैं। Surface waves को L-waves भी कहा जाता है। Surface waves जो होती है उसमें सबसे पहले बताऊं कि body waves interact with surface of surface rocks, है ना। सबसे पहले मैंने कहा कि जो अर्थ के बॉडी में जो वेव्स निकल रही है वो body waves होती है, और ये जब निकलती है तो ये सरफेस के जो रॉक्स होते हैं उनके साथ इंटरैक्ट तो करेगी क्योंकि ऊपर तक आ रही है, और इनमें ही एक नई तरह की वेव बनने लगती है इन सरफेस रॉक्स में, जिनको surface waves कहा जाता है क्योंकि सरफेस पे आके ये वेव काम कर रही है, या फिर इन्हें L-waves कहा जाता है। L-waves इसीलिए क्योंकि ये लॉन्ग वेव्स होती है। ये वेव्स जो होती है ये अलोंग द सरफेस मूव करती है, इसीलिए इन्हें surface waves कहा जाता है। उसके साथ साथ आपको ये बता दूं कि surface waves को इनको ये लॉन्ग पीरियड की पीरियड तक चलने वाली वेव्स है because they are long wavelength, इनकी वेवलेंथ ज़्यादा है इसीलिए ये लॉन्ग पीरियड वेव्स मानी जाती है, इसीलिए इनको L-waves भी कहा जाता है। उसके साथ साथ they develop in the immediate neighbourhood of the epicentre and affects only surface of the earth and die out at smaller depth, है ना। तो ज़्यादा दूर तक तो नहीं जा पाएगी, ऊपर के ऊपर सरफेस में ही रहते। जैसे आपको अभी ये पता ही है कि एपिसेंटर क्या होता है, फिर भी मैं आपको एक बार बता दूं ये एपिसेंटर है सरफेस के ऊपर, तो सरफेस के ऊपर एपिसेंटर है तो एपिसेंटर पे आई है surface waves, तो इमीडिएट जो भी एपिसेंटर के आसपास ये काम करेगी और it will only affect the surface of the earth, और वहीं पे वो खत्म हो जाती है, ज़्यादा नीचे तक नहीं जा पाती है। They lose energy more slowly, क्योंकि आप देख रहे हैं कि ऊपर से काम कर रही है, उसकी एनर्जी जो है वो ज़्यादा जल्दी जल्दी ख़त्म नहीं होती है, इसीलिए है ना वो ज़्यादा डिस्टेंस तक body waves से ट्रैवल कर सकते हैं, because they travel only across the surface, है ना। Body waves क्या कर रही थी कि हर डायरेक्शन में ट्रैवल कर रही थी, ये क्या कर रही है कि एक ही डायरेक्शन में सिर्फ सरफेस पे ट्रैवल कर रही है। इस कारण हम ये कहेंगे कि ये they lose energy more slowly और ज़्यादा देर तक रहेगी, सो हम कहेंगे कि वो सरफेस पे ही हर डायरेक्शन में नहीं जा रही है, एक डायरेक्शन में काम कर रही है, इसीलिए वो है ना ज़्यादा एनर्जी लॉस नहीं करती है। तो पार्टिकल मोशन, इसके बाद आपको ये बताऊंगा कि पार्टिकल मोशन जो होता है, अ, surface waves एम्पलीट्यूड, वो लार्जर होता है than that of body waves. तो याद रखिएगा particle motion of surface waves are larger than body waves, इसीलिए surface waves जो होती है वो मोस्ट डिस्ट्रक्टिव होती है। मोशन ज़्यादा होगा, डिस्ट्रक्टिव ज़्यादा होगी। Earthquake waves में सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव वेव्स होती है surface waves. They are slowest among the earthquake waves and are recorded last on seismograph, है ना। तो पी वेव सबसे फास्ट है, सबसे जल्दी रिकॉर्ड होगी, उसके बाद एस वेव आएगी और उसके बाद एल वेव जिसको surface waves कहते हैं। इसका मतलब earthquake पूरी तरह से आ चुका है, L-Waves आ गई यानी डिस्ट्रक्शन पूरी तरह से हो रहा है। तो इस तरह से surface waves जो होती है उन्हें L-Waves कहा जाता है और इस तरह से surface waves काम करती है। They are low frequency transverse waves, है ना, बट आप जान रहे हैं कि ऊपर के ऊपर काम कर रही है, डिस्ट्रक्शन तो ज़्यादा करेगी ही। उसके बाद हम कहेंगे Love waves और रेलिक waves, ऐसे दो तरह के हमें surface waves देखने मिलते हैं। स-, Love waves कहा जाता है उन्हें जो फास्टेस्ट surface waves होती है, है ना, moves, uh, the ground from side to side, पूरे ग्राउंड को साइड टू साइड मूव कर सकती है। तो दूसरा कंसेप्ट आता है रेलिक waves. रेलिक waves जो होती है वो रोल करती है ना, roll along the ground just like wave roll across a lake और ओशन, है ना, वेव जिस तरह से रोल करती है, ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए इस तरह से हम कहेंगे body waves ऐसा काम कर रही थी जिसमें P-waves ऐसी थी, S-waves ऐसी थी, surface waves इस तरह से काम करती है, Love waves देखिए Love waves इस तरह से, तो ये वेव्स जो है देखिए लेक या ओशन के इसकी तरह ये कर रही है, यहाँ रोल हो रही है इसलिए ऐसा ऐसा मूव होता है, जबकि surface waves इस तरह से काम कर रही है ना। तो आप ये देख सकते हैं कि, अ, surface waves में Love waves इस तरह से काम कर रही है। तो आप देख सकते हैं कि ये ग्राउंड को साइड टू साइड मूव कर रही है, साइड टू साइड मूव कर रही है, और जो रेलिक waves है वो रोल कर रही है ग्राउंड में, इस तरह से रोल करने के कारण इस तरह से कुछ चीज़ें बनते जा रही है। तो हम ये कहेंगे रोल हो रहा है, है ना, अप एंड डाउन हो रहा है, साइड टू साइड हो रहा है, सेम डायरेक्शन में ये वेव मूव कर रही है। Most of the shaking and damage of the earthquake is due to Rayleigh waves, इसीलिए बहुत ज़्यादा डैमेज करके जाएगी। आप देखिए ऐसा ऐसा हो रहा है तो डैमेज बहुत ज़्यादा करके जा सकती है रेलिक waves. तो इस तरह से surface waves में भी दो तरह की वेव्स, Love waves और रेलिक waves, ये देखने हमें मिलती है। और अब आज के लेक्चर का आखिरी सवाल कि seismic waves हमें अर्थ के interior के बारे में किस तरह से बताती हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो shadow zone होता है of P-waves and S-waves, यही इसके कारण ही हमें पता चलता है कि अर्थ का interior कैसा होगा। तो ये सवाल का जवाब अगर आप चाहते हो तो हमें सबसे पहले shadow zone के बारे में इंफॉर्मेशन लेनी चलिए पड़ेगी। सो चलिए emergence of shadow, shadow zone देख लेते हैं P-waves और S-waves में। सबसे पहले आपको ये पता है कि S-waves जो होती है वो लिक्विड से ट्रैवल नहीं होती है।
अर्थ जो है इसकी अगर हम ये दावा करें कि ये पूरी तरह सॉलिड है तो फिर ये चीज़ सही क्यों नहीं लग रही है, ये क्यों समझ रहा है कि इसमें कुछ जगह पे लिक्विड भी है अर्थ में। तो देखिए सबसे पहले S-waves, पहली चीज़ हमें ये जाननी होगी कि S-waves do not travel through liquids. Entire zone below 103 degree. अब देखिए हमने सिस्मोग्राफ लगा के रखे, सिस्मोग्राफ लगाने के बाद वेव्स रिकॉर्ड हो रही है, P-waves आ रही है, S-waves आ रही है, बट हम जब एंटायर जोन 103 डिग्री के बाद का देख रहे हैं, जैसे मैं यहाँ पे बोलूँ कि यहाँ आप आ रहे हैं, यहाँ 103 डिग्री से 103 डिग्री तक यहाँ पे अगर आप आते हो अर्थ में, सो इनके बीच में आपको S-waves आते हुए दिख ही नहीं रही है। अब ये S-waves आ नहीं रही है, ये क्यों नहीं आ रही ये भी जानने के पहले ये सबसे पहले ये फैक्ट है कि यहाँ पे ये आती नहीं है। अब आ नहीं रही है, does not receive S-waves and has this zone is identified as shadow, shadow zone of S-waves. अब आ नहीं रही है इसीलिए नहीं आने के कारण इसको कहा जाता है shadow zone of S-waves, ठीक है, जहां वो दिखती ही नहीं है। अब दिखती नहीं है तो this observation led to the discovery of liquid outer core. अब हमें ये पता चल रहा है कि इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि शायद यहाँ पे कोर में आउटर कोर जो होगा, कोर का आउटर पार्ट, वहाँ पे लिक्विड होगा और लिक्विड होने के कारण हम ये जानते हैं कि S-waves जो होती है ये लिक्विड से पास नहीं होती है, इसीलिए शायद ये इस पार्ट में नहीं आ पा रही है। बट ये शायद जो है ये भी हम कंफर्म कह सकते हैं क्योंकि हमें ये पता है कि S-wave जो होती है वो ट्रांसफर, वो ट्रैवल होती ही नहीं है लिक्विड से। सो हम यहाँ पे कह सकते हैं मेनली कि हमारा जो आउटर कोर है ये लिक्विड से बना है, ये चीज़ हमें यहाँ पे पता चलती है। तो शैडो जोन जो है P-waves का, दूसरी बात ये है P-waves जो होती है appears as band around the earth between 103 to 142 degree away from the epicentre. अब देखिए दूसरी बात क्या देखने मिल रही है, या 103 से 142 डिग्री में अगर हम आते हैं सो इन दोनों के बीच में हमें P-waves देखने नहीं मिल रही है। P-waves हमें यहाँ पे 103 से 142 के बीच में नहीं देखने मिल रही, जबकि 142 से 142 के बीच में हम आएंगे तो फिर से हमें P-waves receive होते हुए दिख रही है। इससे क्या पता चलता है, तो this is because P-waves refracted when they pass through the transition between semi solid mantle and the liquid outer core. तो यहाँ पे जब वो इस तरह से हम कहेंगे, अब यहाँ पे देखिए मेन चीज यहाँ पे ये हमें पता चलती है कि ये रिफ्रैक्ट हो रही है, यानी ये अपना पाथ चेंज कर रही है। रिफ्रैक्शन यानी पाथ को चेंज करना, P-waves refract हो रही है जब वो पास कर रही है transition between the semi solid and the mantle, है ना। तो एक जगह है जो कि हम कहेंगे कि देखो सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो आउटर कोर है ये तो लिक्विड है, और दूसरी बात हम कहेंगे मैंटल जो है वो सेमी सॉलिड है। तो लिक्विड और जब सेमी सॉलिड यानी पूरी तरह से सॉलिड होता तो ठीक है, एक जैसे वो आगे ही रहती डायरेक्टली, बट वो डायरेक्टली नहीं आ रही, अपना पाथ चेंज कर रही है, यानी ज़रूर ये पता चलता है कि यहाँ पे लिक्विड होगा, जिसके कारण ये अपना पाथ जो है ये चेंज कर रही है, जिससे रिफ्रैक्शन देखने मिल रहा है। देखिए पाथ चेंज हो रहा है, पाथ चेंज हो रहा है, यानी यहाँ पे कहीं पे तो भी लिक्विड प्रेजेंट है।
तो ये जो शैडो जोन है ये पी वेव का शैडो जोन होता है 103 से 142 ड्यू टू रिफ्रैक्शन, और एस वेव का शैडो जोन बनता है क्योंकि वो लिक्विड से पास ही नहीं होता है। ये साफ चीज हमें ये बता रही है कि द सिस्मोग्राफ जो बियॉन्ड 142 डिग्री पे है एपिसेंटर से records the arrival of P waves but not that of S waves. This gives the clue about the solid inner core, यानी इनर कोर सॉलिड है बट आउटर कोर जो है ये लिक्विड है, इसीलिए ये आ नहीं पा रही है। तो ये हमें पता चला the zone between 103 to 142 from epicentre was identified as the shadow zone for both wave type of waves, ये हमें पता चलता है। और इसी से हमें interior किस तरह से होगा, वहाँ पे लिक्विड प्रेजेंट है, ये वेव्स के कारण पता चल रहा है। अब अगर हम इनको कंक्लूड करें तो जैसे कि मैं आपको ये बता दूं कि जो इनर कोर होता है ये सॉलिड होता है। अब देखिए, अब इनको हम कंक्लूड करते हैं, जो आउटर कोर होता है ये लिक्विड होता है, ये हमें यहाँ पे पता चल रहा है। अब जैसे कि मैं आपको ये बता दूं कि ये यहाँ सॉलिड ज़रूर होगा बट यहाँ पे लिक्विड होने के कारण ये S-waves यहाँ से पास ही नहीं हो पा रही है, क्योंकि ये यहाँ तक जा ही नहीं रही है। इसका मतलब इतनी जो जगह खाली पड़ी है ये लिक्विड और इसके अंदर ज़रूर सॉलिड है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखें तो ये यहाँ आने के बाद अपनी डायरेक्शन बदल के फिर से अपनी डायरेक्शन से चेंज होके आ रही है। इसका मतलब ज़रूर यहाँ पे लिक्विड होगा जिसके कारण ये चेंज कर रही है डायरेक्शन, और चेंज होने के कारण यहाँ पे ये आ ही नहीं पा रही है। यहाँ पे नहीं आने के कारण ये पता चल रहा है कि कुछ जो आउटर कोर होता है ये लिक्विड है क्योंकि रिफ्रैक्शन हो गया है, और इनर कोर जो है वो सॉलिड है क्योंकि यहाँ से सीधे सीधे वो पास होके आ रही है। तो हम ये इजीली कह सकते हैं कि interior अर्थ का कैसा है just because of the directions of P waves and S waves, या फिर ट्रैवल जो कर रही है उसके अकॉर्डिंग हम ये चीज़ें बता पा रहे हैं। सो ये जो चीज़ें होती है इसी के कारण earthquake होती है। इतनी सारी वेव्स अगर वाइब्रेट कर रहे हैं अर्थ को तो वो अर्थ शेकिंग होगी ही, और अर्थ शेकिंग जहाँ पे होगी वहाँ पे ज़रूर हम ये कहेंगे कि earthquake आएंगे। सो आज का lecture रहा lecture नंबर 2, जिसमें हमने काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ी। एक बार देख लेते हैं हमने क्या-क्या पढ़ा है। इस lecture में हमने सबसे पहले देखा है कि हमने earthquake पढ़ा, seismic waves पढ़ी, earthquake waves produced कैसी होती है वो पढ़ी, seismic waves और earthquake waves के टाइप्स देखे जिसमें body waves और surface waves देखे, shadow zones देखे क्या होते हैं, और इसी के चलते हमने देखा कि seismic waves हमें interior के बारे में इंफॉर्मेशन कैसे देती है। अगला lecture interior of the earth का लास्ट lecture होगा जिसमें हम कुछ और टॉपिक्स कवर करेंगे जैसे कि crust, lithosphere, mantle, asthenosphere, outer core, inner core, seismic discontinuities. ये इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ को अभी हम स्टडी करने वाले हैं। सो बने रहिएगा और कंटिन्यूटी के साथ वीडियोस को देखते रहिए ताकि आपका geography जल्द से जल्द खत्म हो। इसी उम्मीद के साथ मैं आपसे मिलता हूँ अगले lecture में। तब तक अपना ख्याल रखिए। Take care and have a good day.